मम्मी, अरे प्रिया बेटा, आ गई बेटा तू, आ आ बैठ। और मम्मी कैसे हो आप? बस बेटा काट रहे हैं ज़िंदगी। अरे ऐसा क्यों बोल रहे हो मम्मी? अब ऐसा नहीं बोलूं तो और क्या करूं बेटा। पापा कहाँ हैं? चाय बना रहे हैं बेटा। क्या पापा चाय बना रहे हैं? क्यों, भाभी कहाँ चली गई? अब क्या बताऊं बेटा, रुक एक मिनट। ओ प्रिया के पापा, एक कप चाय और बना लेना, प्रिया बिटिया आई है। बेटा उसके बुआ के लड़के की शादी है तो वहाँ शादी में गई है। अभी शादी तो पूरे आठ दिन के बाद है, लेकिन महारानी जी पहले से ही चली गई हैं। क्या? अरे जब शादी आठ दिन बाद है तो इतना पहले से जाने की क्या ज़रूरत थी? उसको आप लोगों की चिंता नहीं है क्या कि घर में बूढ़े सास ससुर हैं, उनकी देख रेख कौन करेगा? और भाई कहाँ है? भाई ने नहीं रोका भाभी को? वो क्या रोकेगा बेटा, वो तो खुद साथ में गया है। क्या? हाँ बेटा, आजकल तेरा भाई वही करता है जो तेरी भाभी कहती है। उसके लिए तो बस उसकी वाइफ ही बेचारी है। मैंने तो बोला था कि बहुत दूर की शादी है, कौन से तेरे सगे भाई बहन की शादी है, तू मत जा, ये तेरे राहुल को भेज देता, तेरे भाई को, वो चला जाता। लेकिन बोलती है नहीं मैं तो जाऊंगी, वैसे भी मेरा मायका नहीं है। हम्म, बोल तो वैसे सही रही है, कहाँ से मायका होगा, इतने नखरे कौन झेलेगा। अब माँ बाप तो है नहीं, और भाई भाभी किसके इतने नखरे झेलते हैं। हाँ बेटा तभी तो। और तेरा भाई, तेरे भाई पे तो पूरा कब्जा कर रखा तेरी भाभी ने। वो तो पीछे हो जाती है, वो पहले बोल देता है, बोलता है मेरी बीवी तो कहीं जाती नहीं है आजकल, सारा दिन इसी घर में तो रहती है, मायका तो है नहीं कि जाए रोज रोज, तो अब तो जाएगी वो शादी में। दूर के रिश्तेदार हैं तो क्या हुआ, मेरी बीवी के रिश्तेदार हैं ना, तो हम तो जाएंगे, इसी बहाने मेरी बीवी का मूड अच्छा हो जाएगा। और लेके चला गया। वाह मम्मी, क्या घोर कलयुग आ गया है। मुझे तो आप लोगों पे दया आ रही है, ऐसा कौन करता है। अपने बूढ़े सास ससुर की जरा भी चिंता नहीं है भाभी को। आप लोग कैसे मैनेज करोगे सारे काम, खाना पीना बर्तन? अब क्या करूं बेटा, खाना है, रहना है, जीना है तो करना तो पड़ेगा। इसी को शायद बुढ़ापा कहते हैं।
ले बेटा, चाय पी अपने पापा के हाथों की।
हाँ पापा, thank you. पापा आप भैया को कुछ बोलते क्यों नहीं? मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा आप लोगों की ऐसी हालत देखकर।
क्या बोलूं बेटा, सबकी अपनी अपनी ज़िंदगी है, सब अपने हिसाब से जीना चाहते हैं। तू अपने हिसाब से अपनी ज़िंदगी जीती है, वो अपने हिसाब से, और हम अपने हिसाब से। क्या बोल सकते हैं किसी को।
अच्छा बेटा बता, खाने में क्या खाएगी? कुछ भी खा लूँगी मम्मी, आप जो बना दोगे। मुझे आपके हाथों का तो सब कुछ अच्छा लगता है। <laughs> देखा हमारी बेटी कितनी समझदार है।
मेरे हाथों का कुछ भी खाने के लिए तैयार हो जाती है। कभी जिद नहीं करती कि मम्मी ये बनाओ कि वो बनाओ। और हमारी कितनी चिंता है हमारी बेटी को, और एक तुम्हारी बहू है। हम्म, जिसको ना इस घर की और ना हमारी कुछ पड़ी ही नहीं है।
अच्छा बेटा, जब तक तेरे भैया भाभी नहीं आ जाते, तू यहीं रुक जा। तब तक तू ही हमारे घर का काम कर देना बेटा। हमको भी खाना बना के खिला देना सुबह शाम। हमको काम नहीं करना पड़ेगा। वैसे भी तुझे अच्छा नहीं लग रहा होगा मुझे काम करते हुए देखकर।
हाँ पापा अच्छा तो बिल्कुल नहीं लग रहा आप लोगों को ऐसे देखकर।
वैसे भी तेरा भाई बोलकर गया था कि कुछ दिनों के लिए प्रिया को बुला लेना। पास में ही तो ससुराल है। थोड़े दिन आकर काम कर देगी घर का।
क्या पापा, मैं काम करूँ? वो भी इस घर में? आपको पता है ना, मुझसे घर के काम वाम नहीं होते। अरे यहाँ तो छोड़ो, मैं अपने ससुराल तक में काम नहीं करती। हर काम के लिए मैंने नौकर लगा रखे हैं। और आप बोल रहे हो कि मैं यहाँ आके काम करूँ? कौन काम करता है अपने मायके में?
क्यों बेटा? तुझे इतनी चिंता है अपने माँ बाप की। बूढ़े माँ बाप भी तो काम कर रहे हैं तो क्या तू अपने माँ बाप के लिए इतना भी नहीं कर सकती? नहीं नहीं बेटा, अब तो तुझे यहाँ रुकना ही पड़ेगा। मैं तुझे जाने नहीं दूँगा। जब तक तेरे भैया भाभी नहीं आ जाते, तू यहीं रह और हमारी सेवा कर, अपने माँ बाप की सेवा कर बेटा।
वाह पापा, अपनी बहू बेटों को तो भेज दिए हो ऐश करने के लिए, और बेटे को बोले हो कि ससुराल से आके मायके में काम करे, आप लोगों की सेवा करे। भाई मुझसे तो नहीं हो पाएगा, मैं तो चली अपने ससुराल। मम्मी, रहने दो तुम खाना वाना, मैं अपने ससुराल ही जाके खा लूँगी। चलती हूँ मैं। अरे ऐसे कैसे चलती हूँ बेटा? अभी अभी तो तू आई है, खाना खा के जाना ना। नहीं नहीं मम्मी, मुझे जाना होगा, नहीं तो पापा कहने लग जाएँगे, अरे खाना खा ही रही है तो बना भी दे। ना बाबा, मुझसे तो इस गर्मी में नहीं हो पाएगा, चलती हूँ मैं। देख लो मम्मी, पापा पे भी ध्यान रखो, कहीं ऐसा ना हो कि पापा भी भाभी के गुट में शामिल हो जाएँ और फिर आप अकेले पड़ जाओ। भैया तो है ही भाभी के वश में, और पापा को भी पट्टी पढ़ाने लग गई है भाभी अब। चलो चलती हूँ अब मैं। ये क्या किया आपने? मेरी बेटी को घर से भगा दिया?
अरे मैंने कहाँ भगाया? वो तो खुद ही गई है काम करने के डर से। तेरी प्यारी बेटी, जिसको अपने माँ बाप की इतनी चिंता हो रही थी, लेकिन उससे ये भी नहीं सोची कि रुक के एक टाइम का ही कम से कम खाना तक बना दूँ।
हाँ तो क्या हुआ? वो मायके यहाँ आई थी तो क्या तुम्हारा काम करने आई थी?
क्यों? मायके में बेटियाँ काम नहीं करती क्या? अरे इसी घर में पली बढ़ी है वो। आज ससुराल क्या चली गई तो हमको नौकर चाकर बताने लग गई। हम माँ बाप हैं उसके, क्या कहने के लिए ही बस चिंता जताती है। मुझे अच्छा नहीं लग रहा आप लोगों को ऐसा देखकर, पापा काम कर रहे हैं।
माना कि बेटियों को अपने माँ बाप की बहुत चिंता होती है, लेकिन वो कुछ बेटियाँ और होती होंगी। हमारी बेटी तो ऐसी बिल्कुल भी नहीं है, बस उससे बातें करवा लो बड़ी बड़ी। अरे जब आई थी, मैं किचन में काम कर रहा था, चाय बना रहा था, उसकी इतनी भी हिम्मत नहीं हुई कि आके मेरी हेल्प करवा दे कि पापा मैं आ गई हूँ, आप बैठो, मैं चाय बना देती हूँ। और एक तू है कि तेरी प्यारी बिटिया आई नहीं कि तू अपने बहू की चुगली करना शुरू कर देती है। अरे क्या गलत करती है बहू तेरे साथ, कितना ध्यान तो रखती है तेरा। तू शुक्र मना कि हमको इतनी अच्छी बहू मिली है, सुबह नाश्ते से लेके रात के खाने तक हमेशा हर चीज़ टाइम पे देती है, ऊपर से तेरी दवाइयों का ध्यान रखती है, हर एक चीज़ ज़रूरत का ध्यान रखती है। और क्या चाहिए तुझे? अब वो भी तो इंसान ही है, तीसों दिन इस घर में रहती है, कभी उसका भी मन करता है कि कहीं बाहर जाऊं, तो चली गई तो इसमें कौन सी बड़ी आफत हो गई जो जब देखो तू चुगली करने बैठ जाती है उसकी। एक तो बेचारी उसका मायका छूट रखा है, ऊपर से तू उसके दिन भर यहाँ ताने सुनाती रहती है, तो अब क्या करेगी वो? देख लिया अपनी बेटी को, कुछ नहीं होना, जो करेगी हमारी बहू ही करेगी और करती भी है, बस तुझे ही समझ में नहीं आता।
आप सही कह रहे हैं जी, मैं ही थी जो बेटी के प्यार में पागल हो गई थी और उसके कहने के चक्कर में अपना और बहू का रिश्ता खराब कर रही थी। अरे बेटी तो सिर्फ नाम के लिए ही है, एक दिन के लिए आएगी, दूसरे दिन चले जाएगी। नाम बड़े और दर्शन छोटे। अरे सेवा तो बहू ही करेगी।
हाँ हाँ, अब करी ना तूने अकल वाली बात।
रुको जरा, मैं अभी बहू को फ़ोन लगाती हूँ। हेलो, हाँ बहू। हाँ मम्मी जी, कैसे हो आप? सब ठीक है ना वहाँ पर? और पापा जी कैसे हैं? हाँ हाँ बहू, यहाँ सब ठीक हैं, मैं भी ठीक हूँ, तेरे पापा जी भी ठीक हैं। मैं तो बस ये कहने के लिए फ़ोन लगाई थी कि तू आराम से अच्छे से एंजॉय करना वहाँ, और तेरा जितना दिन मन करे उतने दिन रुक के आना बेटा। यहाँ की कोई चिंता मत करना, मैं और तेरे पापा जी सब संभाल लेंगे बेटा। कौन सा तू रोज रोज मायके जाती है? सच में मम्मी जी? हाँ हाँ बहू, बस एक बात तुझसे ज़रूर कहूँगी बेटा कि मुझे और तेरे पापा जी को ना तेरे घर आने का इंतज़ार है। तू घर आएगी तभी हमारे घर में रौनक वापस आएगी। अच्छा मम्मी जी ठीक है, फिर मैं जल्दी ही आ जाऊंगी। और आप दोनों अपनी दवाइयाँ टाइम से ले रहे हो ना? और पापा जी को शुगर है तो आप पापा जी को चाय में बहुत कम शक्कर देना मम्मी जी। <laughs> हाँ हाँ बहू, हम कोई छोटे बच्चे नहीं हैं, हम अपना ध्यान रख सकते हैं। तो बिल्कुल भी परेशान मत हो और आराम से शादी एंजॉय करके आना।
ठीक है mummy ji, bye, thank you so much mummy ji. अरे थैंक यू की कोई बात नहीं है बहू, हम सब तेरा इंतज़ार कर रहे हैं बेटा। चल अब रखती हूँ।
ये तूने पहली बार समझदारी की बात करी है। अब तू देखना, जब तेरी बहू आएगी ना तो तेरी बहू की नज़रों में तेरी इज़्ज़त और ऊपर हो गई होगी, समझी? अरे जितना लाड प्यार तू अपनी बेटी को देती है ना, उसका अगर दस परसेंट भी अपनी बहू को देगी ना, तो तेरी बहू तुझे अपने सर आंखों पर बिठा के रखेगी। पता नहीं तुम सासों को क्या हो जाता है, बहू घर में आई नहीं कि तुम्हारे ताने शुरू। अरे वो भी तो किसी की बेटी है, उसको भी तो एक बेटी के नज़रिए से देख सकती हो ना तुम।
आप बिल्कुल सही कह रहे हैं जी। अब से अपने मैं बहू को बहू नहीं बेटी बना के रखूँगी।
नहीं नहीं, बेटी बनाने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि एक बेटी जैसी है ना तेरी, वैसी तो हमें दूसरी बिल्कुल नहीं चाहिए। तू बहू को बस बहू ही समझ, वही बहुत है।
हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। और हमारा ये वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और अपना प्यार और सपोर्ट ऐसे ही हमेशा बनाए रखें। तो मिलते हैं नए वीडियो में एक नई कहानी के साथ। तब तक के लिए आप सभी अपना और अपने घर परिवार का ध्यान रखें। आप सभी को राम राम। और हाँ, अगर चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें।